अस्सलाम वालेकुम students, hope you are doing well। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा मास्टर बजटिंग का चैप्टर चल रहा था और इसके अंदर हमने 9 लेक्चर आपको बनाकर दिखाए थे और उसके अंदर हमने मुख्तलिफ मुख्तलिफ बजट्स को एक्सप्लेन किया था। आज के लेक्चर के अंदर हम एक्सप्लेन करेंगे कि इसका लास्ट बजट जो कि क्या है, budgeted balance sheet, यानी कि हमने सेल बजट बनाया, उसके बाद प्रोडक्शन बजट बनाया, रॉ मटेरियल बजट भी हमने बनाया, ओवरहेड डायरेक्ट लेबर का, मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड के साथ साथ सेलिंग एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस का बजट बनाया, फिर हमने इनकम स्टेटमेंट बनाई। तो लास्ट में हमारी budgeted balance sheet किस तरीके से होगी उसको हम देखने वाले हैं। तो ये हमारा लेक्चर 10 है गैरिसन नोरीन की Managerial Accounting की बुक एडिशन 15 का चैप्टर 8 और उसकी एक्सरसाइज 8.9 आपके सामने मौजूद है। और उसके अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से budgeted balance sheet का डेटा आपके पास गिवन है और उसको कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो कहने the management of Mecca Copy, a photocopying centre located on University Avenue, has compiled the following data used in preparing its budgeted balance sheet for the next year। ठीक है जी, जो मक्का कॉपी वाले हैं उनकी मैनेजमेंट ने, जो कि एक फोटो कॉपिंग सेंटर है यूनिवर्सिटी के एवेन्यू में लोकेट करता है, उन्होंने एक डेटा कंपाइल किया budgeted balance sheet का, ठीक है ना, जो कि वो किस लिए बना रहे हैं, अगले साल के लिए बना रहे हैं। उनके पास एंडिंग बैलेंसेस मौजूद है किस चीज़ के, एक आपके पास कैश का बैलेंस मौजूद है, अकाउंट रिसीवेबल का, सप्लाईज का, इक्विपमेंट का, इक्विपमेंट के ऊपर accumulated depreciation, accounts payable, common stock और retained earnings का बैलेंस मौजूद नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि retained earnings का बैलेंस और कैश का बैलेंस आपको फाइंड आउट करना है, वो भी एंडिंग। एडिशनल इंफॉर्मेशन में आपको कह रहे हैं the beginning balance of retained earning was $28,000। जो retained earnings का बिगिनिंग बैलेंस था जो पिछले साल से होकर आया था वो $28,000 था। इस साल की नेट इनकम जो बजटेड है वो $11,500 है और डिविडेंड्स जो हैं वो इस साल के कितने हैं, $4,800 के बजटेड है। तो रिकॉर्ड में आपको क्या कह रहे हैं कि कंपनी की budgeted balance sheet आप बनाकर दिखाइए। तो यहाँ पर क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल सा है, कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। हम चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ और आसानी से आपको सॉल्यूशन समझ में आ जाएगा और कोई भी इसको इसके इसको करने में मुश्किल आपको पेश नहीं आएगी। तो सबसे पहले क्या है, मक्का कॉपी। फिर आपने क्या लिखा, फिर आपने लिखा budgeted balance sheet जो आप बनाने वाले हैं, एसेट लायबिलिटीज एंड इक्विटीज। सबसे पहले करंट एसेट की बात करें तो कैश में अभी आपको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ठीक है। सबसे पहले करंट एसेट में कैश आएगा। अकाउंट रिसीवेबल आपके पास कितने का था, 8,100। सप्लाईज इन्वेंट्री कितने की थी, $3,200 की, ठीक है। और टोटल करंट एसेट कितना आ गया, 23,500। ये याद रखिए कि मैंने अभी इसको एक्सप्लेन नहीं किया, इसको सब चीजों के बाद एक्सप्लेन करूंगा। नॉन करंट एसेट आपके पास इक्विपमेंट कितना था, 34,000 और उसका कम्युलेटेड डेप्रिसिएशन 16,000 माइनस किया तो आपके पास कितना आ गया, $18,000। और टोटल एसेट आपके पास कितने आ गए, $41,500। करंट लायबिलिटीज में आपके पास $1,800 की लायबिलिटीज थी अकाउंट्स पेबल में और दूसरी कोई लायबिलिटी नहीं थी। स्टॉक होल्डर इक्विटी के अंदर अगर देखा जाए तो कॉमन स्टॉक आपके पास 5,000 था, रिटेन अर्निंग आपके पास 34,700 आई। कैसे, जो बिगिनिंग था उसके अंदर इस साल की नेट इनकम आपने ऐड की तो टोटल रिटेन अर्निंग हो गई, डिविडेंड आपने लेस किया तो साल के आखिर में आपके पास रिटेन अर्निंग जो बची वो कितनी बची, 34,700। तो कॉमन स्टॉक को और रिटेन अर्निंग को जब आपने ऐड करवाया तो आपके पास स्टॉक होल्डर की टोटल इक्विटी कितनी आ गई, 39,700। और इसको लायबिलिटी के अंदर जब आपने ऐड करवाया तो आपके पास आंसर आ गया 41,500 क्या टोटल लायबिलिटीज एंड इक्विटीज। अब बात करते हैं कैश के एंडिंग बैलेंस की। कैश का एंडिंग बैलेंस हमने किस तरीके से फाइंड आउट किया कि ये 41,500 की हमने क्या की, ये इक्विटीज का टोटल ले लिया, उसमें से 3,200 का हमने और 18,000 का और 8,100 यानी कि एक फिक्स एसेट, ये इक्विपमेंट, इसकी अमाउंट हमने ली और उसके बाद 3,200 सप्लाईज और 8,100 यानी कि अकाउंट रिसीवेबल की वैल्यू लेकर हमने जब इसको माइनस करवाया तो 12,200 आ गया। यानी कि कैश का एंडिंग बैलेंस निकालने के लिए हमने एसेट में से जो एसेट एंड लायबिलिटीज हैं उसमें से रिमेनिंग एसेट को माइनस करके अपनी वैल्यूज निकाली है, यानी कि कैश का एंडिंग बैलेंस निकाला है। तो जब इसका एंडिंग बैलेंस निकाला 12,200 और इसको 8,100 और 3,200 में प्लस किया तो $23,500 का आंसर ऐसे आया। और उसके अंदर फिर आपने फिक्स एसेट की वैल्यू को ऐड किया तो टोटल इक्विटीज के बराबर $41,500 आ गया। तो I hope कि आपको ये लेक्चर आसानी से समझ में आ चुका होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है इससे रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन करके पूछ सकते हैं।